ਤਨਹਾ ਤਨਹਾ जीते थे, खुद से बातें करते थे।
ਮੈਂ ਵਿੱਚੋਂ ਵਿੱਚ ਸੋਚਾਂ ਜੋੜੀ ਸੋਹਣੀ ਲੱਗੂ ਸਾਡੀ ਓਏ।
ਲਾਡਾਂ ਨਾਲ ਜਾਨੋਂ ਵੱਧ ਰੱਖੂ ਤੈਨੂੰ ਲਾਡੀ ਓਏ।
कि तूफ़ानों से आंख मिलाओ, सैलाब पर वार करो। तूफ़ानों से आंख मिलाओ, सैलाब पर वार करो। मल्लाहों का चक्कर छोड़ो यारो, तैर कर दरिया पार करो। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त प्रदीप कश्यप। आज आपको बताने जा रहा हूँ एक ऐसे social media star के बारे में जिनके जीवन के संघर्ष की कहानी किसी फिल्मी कहानी से कम नहीं है। दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ Priyanka Chauhan के बारे में। दोस्तों, Priyanka Chauhan का जन्म 18 नवंबर सन 2000 को हरियाणा के हिसार के बरवाला गांव में हुआ था। 21 साल की Priyanka Chauhan के परिवार में उसके भाई बहन और माँ है। दोस्तों, परिवार में आर्थिक तंगी तो पहले से ही थी, लेकिन Priyanka फिर भी गांव के सरकारी स्कूल में पढ़ती थी और माँ-बाप के काम में उनका हाथ बटाती थी। जब Priyanka की उम्र महज 11 वर्ष थी तो कक्षा 5 में उन्हें मजबूरी में अपनी पढ़ाई छोड़नी पड़ी, क्योंकि इनके पिताजी की तबीयत अचानक से इतनी बिगड़ गई कि परिवार की माली हालत तो पहले ही ख़राब थी और ख़राब हो गई, और इसी के चलते इनके फादर का स्वर्गवास भी हो गया, जिसके कारण इनकी माँ की भी सेहत खराब रहने लगी। अब परिवार की बेटी पर ही परिवार की सारी जिम्मेदारी का बोझ आ गया। दोस्तों, इनके कोमल हाथों में इनके परिवार की बागडोर आ गई और Priyanka को मजबूरी में मजदूरी का हाथ पकड़ना पड़ा। फिर भट्टों पर ईंट बनाने की मजदूरी से लेकर मिस्त्री के साथ मकान बनाने की मजदूरी करने तक इनके जीवन का संघर्ष शुरू हो गया। दोस्तों, Priyanka ने बहुत ही मेहनत की और परिवार की नैया की खिवैया बन गई और अपने छोटे भाई बहनों की शिक्षा के लिए स्कूल भेजा। कभी भी उन्हें एक बाप की कमी महसूस नहीं होने दी। दोस्तों, ये समाज बड़ा निर्दयी है, ये बिना किसी मजबूरी को जाने कुछ भी कहने लगता है। Priyanka को भी लोगों ने समाज में तरह तरह के ताने दिए। दोस्तों, समाज के लोगों ने उनकी बहुत उपेक्षा की और इन्हीं उप-, उपेक्षाओं को झेलते हुए Priyanka Chauhan ने किसी की परवाह नहीं की और वो अपने काम में निरंतर लगी रही। दोस्तों, किसी शायर ने क्या खूब कहा है कि दो चार जख्मों की बात नहीं, दो चार जख्मों की बात नहीं है सारा जिस्म छलनी, अब तो दर्द भी परेशान है यारों के कहाँ से उठे। दोस्तों, Priyanka के परिवार के पास अपना खुद का मकान नहीं था, जो था वो पिता के इलाज में बिक चुका था। किराए पर ये जहाँ तहाँ रहने लगी, लेकिन जहाँ भी रहती कुछ दिनों में इन्हें मकान खाली करना पड़ता। दोस्तों, अपनी कमाई का ज़्यादा हिस्सा अपने भाई बहनों की पढ़ाई पर खर्च हो जाने से इनके हाथ में इतना पैसा नहीं बच पाता था कि मकान खरीदने का पैसा जुड़ पाए। दोस्तों, Priyanka Chauhan के भाई और बहन दोनों ग्रेजुएशन कर रहे हैं और इनके भाई तो ग्रेजुएशन कंप्लीट कर कर नौकरी की तैयारी कर रहे हैं। दोस्तों, इनके social media star बनने की कहानी भी बहुत अजीब है। दोस्तों, सन 2018 में इनकी छोटी बहन ने इनका वीडियो बनाकर TikTok पर डाल दिया, जिस पर बहुत अच्छा रेस्पॉन्स मिला। फिर Priyanka अपनी छोटी बहन पूजा के साथ मिलकर वीडियो बनाने लगी और TikTok पर अपलोड करने लगी।
दोस्तों, देखते देखते इनके टिकटॉक पर लाखों फॉलोवर बन गए और आज इनकी वीडियो को सभी लोगों द्वारा पसंद किया जाता है। दोस्तों, अगर इनके फॉलोवर की बात करूं तो आज की तारीख में इनके चार मिलियन फॉलोवर्स हैं, लेकिन दुर्भाग्यवश टिकटॉक बैन हो गया तो फिर इन्होंने स्नैक पर अपनी वीडियो बनाना शुरू किया, लेकिन स्नैक भी बंद हो गया तो फिर इन्होंने यूट्यूब पर और इंस्टाग्राम पर अपनी वीडियो अपलोड करना स्टार्ट किया। दोस्तों, इंस्टाग्राम पर इनके 1.4 मिलियन फॉलोवर हैं और यूट्यूब पर छः लाख चौंतीस हज़ार सब्सक्राइबर हैं। दोस्तों, फ़िलहाल प्रियंका ने मजदूरी करना छोड़ दिया है। वो इसलिए नहीं कि इनके पास काफ़ी पैसे हो गए हैं, वो इसलिए कि इनकी माँ की तबीयत बहुत ख़राब रहती है और ये अपनी माँ की तबीयत की देखभाल करती हैं। और दोस्तों, प्रियंका ने अब अपना मकान भी बना लिया है। फ़िलहाल प्रियंका शादी करने की इच्छा नहीं रखती है, पहले वो अपनी सारी जिम्मेदारी पूरी करना चाहते हैं। दोस्तों, प्रियंका के जीवन के संघर्ष से हमें इतना तो समझ में आ ही गया है कि इंसान अगर मेहनत करे तो वो अपनी तकदीर बदल सकता है। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।